हेलो एवरीवन, मैं अरविंद genuine Classes में आपका स्वागत करता हूं। PTET 2022 आखिरी दो दिन की रणनीति इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। आप सभी को पता है आपकी तैयारी आपने अच्छे से कर ली होगी, लेकिन आखिरी दो दिन में किन बातों को ध्यान रखना है, स्पेशल वो बच्चे जो पहली बार दे रहे हैं एग्जाम को या जिन्होंने पहले कोई कॉम्पिटिशन एग्जाम नहीं दिया है, अभी आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट करी है या बारहवीं कंप्लीट करी है, उसके बाद में पहला ही आपका एंट्रेंस टेस्ट है, तो आप सभी के लिए बातें बहुत ध्यान रखनी है, जरूरी है। तो कुछ बातें मैं आपको बताने वाला हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो आपको ध्यान रखनी है। अगर ये आप ध्यान रखेंगे तो काफ़ी अच्छे आपके मार्क्स आ सकते हैं। और 400 प्लस का टारगेट करना है सभी विद्यार्थियों को, स्पेशली जो साइंस के विद्यार्थी हैं जो अपनी बीएससी के बाद में बीएड करना चाहते हैं, उन सभी के लिए बता देता हूं, आपकी सीट कम होती है और सब्जेक्ट की तुलना में, तो आपके लिए जो है 400 प्लस नंबर लाओगे तभी कॉलेज मिलेगी। तो ये जितनी भी बातें बताने वाला हूं सभी आपको ध्यान रखनी है। तो जिसने अब तक चैनल को Subscribe नहीं किया गाइस, वो चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें, इससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। PTET 2022 की अगर हम बात करें तो आप सभी को पता है कि आपकी जो एग्जाम पैटर्न है उसके अंदर चार सेक्शन होंगे, 50-50 क्वेश्चन आपके आने वाले हैं, टोटल 200 क्वेश्चन होंगे, 600 नंबर का आपका पेपर होता है, प्रत्येक क्वेश्चन आपका 3 नंबर का होगा, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूं आपका जो सेक्शन है जिसमें रीजनिंग, अगर हम सबसे पहले रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग आपने पढ़ ली होगी। अभी ऐसा नहीं होता कि रीजनिंग को आखिरी एक दिन में देख के जा रहे हो, दो दिन में देख के जा रहे हो, फिर भी कुछ टॉपिक्स हैं जिनको अगर आप देख के जाओगे तो सबसे ज्यादा क्वेश्चन यहाँ पर आते हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ रीजनिंग के कौन कौन से क्वेश्चन आते हैं। कोडिंग डिकोडिंग के ज्यादा आते हैं, रैंकिंग ऑर्डर अल्फाबेट सीरीज के आते हैं, ब्लड रिलेशन के आते हैं, वेन डायग्राम हो गया, फिगर काउंटिंग हो गया, ठीक है, सीरीज हो गई, इन सबसे क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं। तो कुछ टॉपिक मैंने लिखे हैं जिनमें पिछले साल में सवाल बहुत ज्यादा पूछे गए हैं, तो उनका ऑर्डर मैंने आपको बता दिया। कोडिंग डिकोडिंग आपको आखिरी में देख के जाना है, पहले से आता है तो अच्छी बात है, प्रैक्टिस कर लेना एक बार। इसके अलावा रैंकिंग ऑर्डर की प्रैक्टिस कर लेना, अल्फाबेट सीरीज, ब्लड रिलेशन और वेन डायग्राम, इनसे क्वेश्चन ज्यादातर बनते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपका जो क्लॉक है, कैलेंडर है, उसके कुछ फॉर्मूले हैं, वो आपको देख के जाने हैं। तो ये तो रही बात आपकी रीजनिंग की। रीजनिंग में देखो क्या होता है कि अगर आपने सही किया है तो आपको मार्क्स मिलने वाले हैं, अगर आपसे गलत हो गया तो गलत हो ही जाएगा, ऐसे तुक्का नहीं लगा सकते। आपने सॉल्व किया है, आपको लगता है ये मैंने सही किया है तो सही होगा। अब ये काफी बड़ी समस्या होती है क्योंकि रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है ना, टाइम लगेगा, बाकी किसी में टाइम नहीं लगने वाला है। आपको पता है तो आप आंसर कर देंगे, नहीं तो आपको वैसे तो करना ही है क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो सभी क्वेश्चन आप करके आएंगे। लेकिन रीजनिंग का ही देख लेना कि आप पहले करोगे या एंड में करोगे। काफी बार क्या होता है कि बच्चे पहले कर लेते हैं तो बाकी क्वेश्चन के लिए टाइम छूट जाता है और एंड में करते हैं तो कंप्लीट हो ही नहीं पाता है। तो आप देख लेना, कम से कम टाइम में कोशिश करनी है कि रीजनिंग को अच्छे से निपटा ले, या फिर बाकी सब्जेक्ट को कम टाइम देना, जिससे कि कम से कम रीजनिंग के लिए आधे घंटे से प्लस टाइम आपके पास बच पाए, क्योंकि 50 क्वेश्चन के लिए 30 मिनट ज्यादा समय तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। सबसे बात इसके बाद मैं आपको बता देता हूं कि जनरल अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस की अगर हम बात करें, इसमें आपका राजस्थान जीके भी आएगा, India जीके भी आएगा, geography, history, art and culture सब आपको मिलने वाला है। लेकिन अभी आखिरी समय में जो आपको पढ़ना है और आखिरी जो भी 3-4 साल में जो पेपर हुए हैं, करंट अफेयर्स के सवाल बहुत ज्यादा आए हैं, तो आपको लगभग 10-12 सवाल करंट के देखने को मिलेंगे। तो आपको India लेवल की करंट अफेयर्स पढ़नी है, जी हाँ। और हमने भी काफी सारे वीडियो आपको प्रोवाइड करवाए हैं और एक दो दिन जो बचे हुए हैं इसमें भी आपको प्रोवाइड करवा देंगे। अभी आप सभी को पता है पूरे राजस्थान के अंदर इंटरनेट सेवा बंद है, उस वजह से आपकी क्लास नहीं हो पा रही है। जैसे ही बहाल होती है आपकी क्लास वापस स्टार्ट हो जाएगी। तो आपको लास्ट जो भी आपके पास कोई मतलब कि मूमल है या क्रोनोलॉजी है, कोई भी आपके पास में छह महीने की पत्रिका है उसमें आप पढ़ सकते हैं। लास्ट सिक्स मंथ की करंट अफेयर्स आपके पास में आएगी, तो इंडिया करंट अफेयर्स आप पढ़ लेना लास्ट सिक्स मंथ की, जिसमें आप मई तक की पढ़ लेना। पेपर जो है आपका पहले ही बन चुका है तो आप मई तक की पढ़ लेना। जो भी जितने पदाधिकारी बने हैं, इसके चर्चित स्थान क्या है, व्यक्ति क्या है, स्पोर्ट्स करंट भी आप लोग देख लेना, वहां से सवाल बनेंगे। डिफेंस के भी एक दो सवाल आ जाते हैं तो डिफेंस को भी आप लोग देख लेना, ठीक है। इसके अलावा हिंदी की अगर हम बात करें तो हिंदी में जो टॉपिक आपको लास्ट में रिवाइज करना है या पहले पढ़ रखे तो रिवीजन जरूरी है, या ये तो पढ़ के जाना क्योंकि इनसे सवाल बनेंगे। शब्द शुद्धि हो गया, उपसर्ग हो गया, प्रत्यय हो गया, तत्सम तद्भव है, वाक्य शुद्धि, पर्यायवाची, समास और वर्ण विचार, यहां से सर्वाधिक क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। शब्द शुद्धि में से चार पांच क्वेश्चन आते हैं, उपसर्ग प्रत्यय के बहुत सारे सवाल होते हैं, तत्सम तद्भव के भी होते हैं, वाक्य शुद्धि, पर्यायवाची, समास, वर्ण विचार। संधि के थोड़े कम सवाल आते हैं, तो संधि वैसे भी लेंथी है, अगर आपको नहीं आती, आपने पहले नहीं पढ़ रखा तो रिवीजन मत करना, इन टॉपिक्स को रिवीजन कर लेना। अब शब्द शुद्धि को तो आपको प्रैक्टिस ही करनी है, इसमें कोई फॉर्मूला तो लगता नहीं है, तो जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे ध्यान रखेंगे कि यार इस शब्द को इस तरह से लिखेंगे, तो वो आपको ध्यान रखना है। बाकी उपसर्ग प्रत्यय भी आपको याद ही करने हैं, तत्सम तद्भव हो गया, वाक्य शुद्धि, समास और वर्ण विचार। वर्ण विचार में कुछ ग्रामेटिकल पोर्शन आता है, व्याकरण संबंधी जो आपके आ, कुछ बातें होती है, जैसे कि स्वर क्या है, व्यंजन क्या है, वो सारी बातें इसमें दी गई हैं, तो वो आपको याद रखनी है। तो ये सारी बातें मैंने आपको बता दी हैं। ये चीज है जो आखिरी दो दिन में आपको रिविजन करनी है, यहां से सर्वाधिक क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और बहुत ज्यादा मार्क्स भी आपके आएंगे। अब हम आखिरी पोर्शन की बात कर लेते हैं, वो है टीचिंग एप्टीट्यूड, शिक्षण अभिरुचि। शिक्षण अभिरुचि की बात करें तो आप सभी को पता है एक ऐसा सब्जेक्ट है जो सबके लिए नया है। अगर आप बारहवीं के बाद कोई कंपटीशन दे रहे हैं या तो आप टीचिंग में आगे जाके इस सब्जेक्ट को देंगे या भी पीटीटी में आता है। तो पीटीटी में आपको क्या करना है, एक दो वीडियो, काफी सारे वैसे चैनल पे वीडियोज हैं जो शिक्षण अभिरुचि पढ़ाया हुआ है, तो अप्रोच देख लेना, अप्रोच क्या है, क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने की अप्रोच क्या है। और इस सेक्शन की खास बात है कि अगर आप गलत भी करेंगे तो भी मार्क्स आपको मिलेंगे। कैसे मार्क्स मिलेंगे? चार ऑप्शन होते हैं, ठीक है। चार ऑप्शन में से अगर आपने सबसे सर्वश्रेष्ठ ऑप्शन किया, जो सबसे अच्छा जो अगर आंसर है वो किया तो तीन नंबर मिलेंगे, ठीक है। अगर उससे थोड़ा कम किया तो दो नंबर मिलेंगे, उससे भी थोड़ा कम किया तो आपको एक नंबर मिलेगा, और बिल्कुल ही गलत करोगे तो आपको जीरो नंबर मिलेगा। तो वैसे तो आपको एक दो नंबर तो मिलने वाले हैं, लेकिन अगर आप एक दो वीडियो देख के जाएंगे, आप कंसेप्ट को पकड़ लेंगे किस तरह से इन सवालों का जवाब होगा, तो आप लोग जो है अच्छे से मार्क्स ला पाएंगे और एक के पूरे तीन नंबर ही आपको मिलेंगे। तो स्कोरिंग सब्जेक्ट है, शिक्षण अभिरुचि में सभी के बढ़िया नंबर आते हैं। कोशिश करना है 120, 130 नंबर लाने की कोशिश करना शिक्षण अभिरुचि में। बाकी मैंने आपको सारी सब्जेक्ट बता दी हैं, लास्ट में करंट अफेयर्स पढ़ लो। आखिरी आज शाम को मैं एक वीडियो लेके आ रहे हैं, लगभग 100 क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करवा देंगे। तो करंट अफेयर्स के लिए आप कोई भी वीडियोस देख सकते हैं, रोजाना करंट अफेयर्स पढ़ाते हैं, लास्ट सिक्स मंथ की देख लेना, उसी में सवाल बनेगा। तो कुछ बातें जो आपको ध्यान रखनी है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो कंप्लीट पूरा पेपर अटेम्प्ट करना है। एडमिट कार्ड आपको जो है डाउनलोड कर लिया होगा, सेंटर आसपास ही आए हैं सभी के, बाकी एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना और अच्छे से पेपर देना है। ऑल दी बेस्ट, धन्यवाद।